नमस्कार, Bharat coverage news के लिए मैं विभास यादव आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मेरी मौजूदगी कबीर कबीरुद्दीनपुर गांव में ही है, जहां ताइकांडो के खिलाड़ी अनुराग यादव की निर्ममता पूर्वक हत्या कर दी गई। जमीनी विवाद के बाद जो ये मामला हुआ है, उसके बाद से पूरे जिले में, पूरे प्रदेश में इसकी चर्चा जोरों से हो गई है। हमारे साथ गांव के प्रधान हैं जो आ, काफी कुछ इस घटना के बारे में जानते हैं। हम उन्हीं से बात करेंगे कि इस घटना में आखिर हुआ क्या, कैसे हुआ। प्रधान जी, पहले अपना नाम बताइए अपना।
वीरेंद्र यादव प्रधान, कबीरुद्दीनपुर।
अच्छा, ये प्रधान जी घटना कैसे हो गई, क्या क्या घटना कैसे हुई?
इसमें ऐसा था कि आज 35-40 साल पुराना ये विवाद था। सरकारी जमीन है,
हम्म।
बंजर जमीन है, ये सात बीघा का प्लाट है, जो कि इसमें हमारे बब्बा प्रधान थे।
अच्छा, हाँ, अच्छा,
अनुराग को पिता बब्बा को चालीस ईयर पट्टा भी किए थे।
हाँ, अच्छा,
लालता के एक इंची नाम की भी जमीन इसमें नहीं है, जो आरोपी है, नाम की उसका जमीन है नहीं, लेकिन अवैध कब्जा है।
आरोपी जो है, हम्म, अच्छा, अवैध कब्जा है उसका,
इंटरलॉकिंग सामने लगा हुआ है, उसके उधर वो उसका मकान था और बंजर में ही था, ग्राम समाज में ही था वो भी मकान, लेकिन ये जबरदस्ती दबंगई पैसा के बल पे जबरदस्ती ये बनवा लिया मकान।
हम्म, हम्म, जी,
तो उधर दिखाइए मकान की तरफ,
हाँ, ये वाला मकान,
हाँ, ये मकान जबरदस्ती बनाया है, नया मकान, जो कि आज के छः सात महीना पहले कुछ विवाद थोड़ा बहुत हुआ था, तुरंत फोन आया, तुरंत हम पहुंचे मौके पे, और हमारे गांव के मानिंद लोग भी थे।
हम्म, जी, हम्म, आ जाइए बगल, पीछे बगल आइए प्रधान जी, हाँ,
सामने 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 बाउंड्री, सामने बाउंड्री हुआ, बाउंड्री की तरफ दिखाइए, बाउंड्री की तरफ दिखाइए, देखिए ये बाउंड्री करा के ये हुआ कि भाई विवाद खत्म कर लीजिए, लेकिन इसके मन में हम लोग ये नहीं, विवाद तो खत्म हो गया, मुकदमा चल रहा था कोर्ट में, कोर्ट क्या फैसला देती देती, लेकिन इसके मन में ये नहीं जान रहे, हम लोग जान रहे थे कि नहीं ये जो है कालापन है इसके अंदर, इतना बड़ा घटना का अंजाम दे देगा।
ये वाला, हाँ, जी, जी, हाँ, इतना बड़ा घटना का अंजाम दे दे, कैसे, कहाँ, क्या समय था, कैसे घटना हुआ वो?
ऐसा था कि जैसे रामजस वकील हैं, वकील साहब, अनुराग के चचेरे भाई, वो जा रहे थे, रमेश ने talwar निकाल के उनको दौड़ा लिया।
हम्म, हम्म, अच्छा, अरे,
जब दौड़ा लिया तो भागे जो है प्राइमरी स्कूल की तरफ चिल्लाते हुए।
हम्म,
जब भागे तो अनुराग ने सोया था, उसको कुछ पता नहीं है, उठा, कुछ नहीं मालूम है, सब अपने काम काज में सुबह बेला थी, खेते की चला गया था, सब किसान हैं।
हाँ,
फिर वो दतवन तोड़ा, तोड़ते हुए करते हुए ऐसे झूमते जा रहा था, अचानक रमेश ने उसके पीछे से मारा, पूरा गर्दन उतर गया। जब गर्दन उतर गया, धड़ अलग हो गई और सर अलग हो गया। दो मिनट बाद हमें फोन गया तुरंत, वही नहा के हम पूजा करने जा रहे थे, तुरंत जिस अवस्था में थे तीसरी अवस्था में तुरंत गाड़ी स्टार्ट करे पहुंचे। यहाँ पहुंचने के बाद देखे कि धड़ अलग और सर माता जी की गोद में था। देखने के बाद आंख नम न हो गई उस समय। फिर जो है दस मिनट बाद प्रशासन आई, प्रशासन आई, कप्तान साहब आए, उनके घर में तलाशी किए। तलाशी के दौरान चार चार हम मौके पे साथ में थे, चार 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 तलवारें, चार चार तलवारें और दो दो पिस्टलें, एक ग्रेनाइट बम, बम भी था।
जी। मेरी तरफ देखिए प्रधान जी, हाँ। बम भी था,
फिर जैसे बोरिया में भर के और ले जा रहे थे, गाड़ी के पास चार जगह सिपाही ने रखा, इतना वजन था
पूरा जखीरा इकट्ठा किया।
पूरा जखीरा। अरे पूरा ये जान लीजिए कि उसमें कोई भी सामने आता सबका मूड़ी उतार देता वो, इतना आतंकवादी था। आतंकवादी से उसका संबंध था। झारखंड धनबाद में वो नौकरी कर रहा था। वहाँ रमेश भी थे, राजेश भी थे जो दरोगा हुआ है, जब से रिटायर होके आया है वहाँ भी इसका आतंक चल रहा था, वहाँ भी ये अपराधी है। नक्सलियों से, आतंकवादियों से इसका संबंध था, इतना असलहा लेके घर में रखा था। उसके बाद जब से आया है, आज लगभग बारह चौदह महीना हो गया, अट्ठारह अट्ठारह मुकदमा सबके ऊपर किया है। पूरे मोहल्ले, हमारे पचासों घर का मोहल्ला है, सब परेशान है। अगर ये दो करोड़ रुपया रिटायर होके दो करोड़ रुपया पाया है, पैसा के बल पे पूरा आतंक मचाया है।
हम्म।
अगर इतनी दबदबा थी, जब से जब से वो दरोगा हुआ है तब से यहाँ पूरा तांडव मचाया था। यहाँ सब परेशान थे, डर डरते थे।
नहीं आगे नहीं यार हाँ।
रोड पे जाता था तो सब रोड छोड़ देते थे, उतर जाते थे।
हम्म।
और इतना तांडव मचाया था,
आगे नहीं बताइए।
इतना तांडव मचाया था। जब से इसका पोस्टिंग हुआ है दरोगा पद पर, तब से जान लीजिए कि यहाँ पूरे तांडव मचा दिया है, सब परेशान है मोहल्ले के लोग।
प्रधान जी, पुलिस प्रशासन इसकी मदद नहीं करती थी क्या? राजस्व मदद नहीं करती थी क्या अनुराग के परिवार की?
राजस्व टीम क्या मदद करती है, प्रशासन तो वही कोर्ट में मामला चल रहा था, इससे इंटरेस्ट बहुत ले नहीं रही थी कि कोर्ट का मामला है। राजस्व में भी कमियां हैं,
हम्म।
कमी है। हम लोग आए यहाँ पे समझा बुझा के बाउंड्री करा दिया।
अच्छा प्रधान जी, अच्छी बताइए, इतना आप बता रहे हैं बम निकल रहा है, talwar निकल रही है, पिस्टल निकल रहा है, तो वो ये पुलिस प्रशासन क्या कर रहा था? अभी एक किसी को- कोई एक लड़का सोशल मीडिया पे पिस्टल डाल देता है, फोटो खींच लेता है, डाल पता चल जाती है, पुलिस उसको जेल भेज देती है, पुलिस पता नहीं पाई, इतना बड़ा जखीरा इकट्ठा पुलिस
ऐसा था कि किसी घर से इसका संबंध नहीं था, इतना तांडव मचाया था, इसलिए घर पे घर बैठते हैं तो सब जानते हैं कि नहीं क्या है, लेकिन इसका कोई संबंध किसी घर से नहीं था। सबको परेशान किया था, सबको, पूरा पूरा मोहल्ला परेशान था, पचासों घर का मोहल्ला है, सब परेशान थे कि
पूरा गांव परेशान था।
कहीं भी आप पता कर लीजिए, इतना तांडव मचाया था, एक दरोगा हुआ था, उसके बल पर ये सब एक किसान है, आगे तक जानकारी नहीं है, इसलिए तो और डर रहे थे कि दरोगा है भाई मरवा देगा, बंद करा देगा, पैसा के बल पे सब डरते थे। एक बार नहीं सौ बार हमें सब फोन के, रामजीत, कल्लू, राम सकल, जब विवाद हुआ, बंसू, विनोद, जब विवाद होता था तो हमें फोन करते थे, हम आते थे, समझाते बुझाते थे। हमारे ही खिलाफ एप्लीकेशन डाल दिया था थाने पे।
ये क्यों?
ये लालता, हम वही समझा बुझा रहे थे।
हाँ। अच्छा, कि आप मामला समझौता कराना चाहते हैं?
आतंक आतंकवादी था ना, आतंकवादी था, इसलिए जो है एसओ साहब बुलाए और हम कहें हमारे मोहल्ला के किसी की भी बुला लीजिए, किसी को बुला के पूछ लीजिए कि क्या मामला है।
अच्छा। हाँ। हाँ।
बुला के पूछे, फिर उसको लालता डांटे, लेकिन वो आके गांव में ही बोल रहा था जगह जगह कि प्रधान के ऊपर कोर्ट से भी मुकदमा करेंगे।
आपको भी धमका रहा था मतलब?
वो भी धमका रहा था, लेकिन उसको ये नहीं पता हम डरने वाले भी नहीं हैं, न्याय पे, न्याय पे डरने वाले भी नहीं हैं।
प्रधान जी ये इतना बड़ा उधर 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 रहिए। ये प्रधान जी इतना बड़ा दबंग था कि आप लोग गांव के भी लोग जो है आप लोगों को तो आगे आना चाहिए था, इसके खिलाफ जो है बहिष्कार, सामाजिक बहिष्कार से सब कुछ करना चाहिए था।
ऐसा था कि हम लोग, हम दोनों पार्टियों को बैठा कर ये बाउंड्री, बाउंड्री तरफ दिखाइए, ये बाउंड, बाउंड्री हम मरवा दिए, तो हम तो यही जाने कि मामला खत्म हो गया।
हाँ, दिखाए थे, हाँ।
ये सब भी परिवार के लोग ये जान गए कि विवाद खत्म हो गया जमीन का, जो कोर्ट, हाँ कोर्ट में चला, कोर्ट जो फैसला देगी देगी, लेकिन ये नहीं जान पाए कि इसके अंदर हत्या करने की बदले की भावना है।
हाँ, कोई विवाद नहीं होगा, बदले की भावना है, मतलब हाँ। कहीं से रंजिश पाला हुआ है।
हाँ कहीं से रंजिश पाला हुआ है। एक तो ये आतंकवादी है ना, इसलिए नहीं माना, नहीं तो बहुत से हम तो गांव प्रधान है, चार चार पीढ़ियां प्रधान ही हमारे घर में थी, चौथी पीढ़ी प्रधान हम हैं। बहुत से पुराने पुराने मामला हम दोनों पार्टियों को बैठा के मामला को हल कर दिए।
प्रधान जी इनका इनका विवाद कितना दिन पहले हुआ होगा?
सात आठ महीना पहले हुआ था।
सात आठ महीने पहले से कोई विवाद नहीं था।
नहीं, कोई विवाद नहीं था, क्योंकि विवाद हुआ बहुत ज्यादा नहीं था। तो जैसे कहा सुनी हुआ, हमें फोन गया, हम तत्काल पहुंच गए।
आपने भी कहा निपटा भी दिए थे, बाउंड्री भी बन गई थी। हाँ।
बाउंड जैसे गांव के मानिंद भी लोग थे, भाई हम कहे देखिए सरकारी जमीन है, ग्राम सरकार की है, ग्राम समाज जमीन है, इस मामला को अपना अपना लेके अथवा करिए, और नहीं तो इस समय सरकार बुलडोजर भी चला रही है, गिरवा देगी।
हम्म। हम्म।
आज उसी बुलडोजर का हम लोगों का इंतजार भी है कि इनका घर मकान दोनों गिरे, क्योंकि इनका नाम की जमीन नहीं है, सरकारी जमीन है। और जो राजेश नौकरी पे है वो पद से हटे, और रमेश की इनकाउंटर हो।
जो जिसने गला काटा है।
जो इसने गला काट के रेत के गला उतार दिया है, धड़ अलग कर दिया है, गला अलग कर दिया है। हम लोग के यही उसका इनकाउंटर हो, इसके घर पे बुलडोजर चले, जो तैनात मेरठ में जो दरोगा है वो नौकरी से हटाया जाए।
उसका इनकाउंटर हो, इसके घर पे बुलडोजर चले।
पांच पांच लड़कियां हैं, एक लड़का था, आज चिराग कोई दिया जलाने वाला नहीं है।
बहुत
हम यही चाहेंगे कि उस घर में एक लड़कियों को नौकरी दिया जाए कि जना अपना परिवार खिला जिला सके, नहीं अनाथ हो जाएंगे, रोड पर उतर जाएंगे।
प्रधान जी, अब इस पीड़ित परिवार के लिए कुछ मदद की सरकार से कुछ गुजारिश है कि क्या हो कि जो है पांच बहनें हैं उसकी जो है, अब तो माँ भी इस तरह हो गई है, अब जिसका लाल खो गया है, उनके लिए क्या गुजारिश है प्रशासन शासन प्रशासन क्या मांगेंगे?
गुजारिश शासन प्रशासन से हमारा यही गुजारिश है कि एक बच्चिया को एक नौकरी दें जिसका शादी नहीं हुआ है, और इसका यही मकान, दोनों मकान जीएस में है, इसको गिरवा दें, उसका इनकाउंटर हो जाए और उस नौकरी से हटाया जाए, बस यही गुजारिश है। जना ये नौकरी पाने पर अपना जो है माता पिता का, अपने परिवार को खिला जिला सके।
ठीक। चलिए, हमारे साथ गांव के प्रधान थे, इनका साफ कहना है कि ये दबंग परिवार का था जो आरोपी था, ये कहीं न कहीं जो अनुराग यादव की हत्या हुई है उसके परिवार के साथ इन पूरे गांव की संवेदना है। पूरे गांव के लोगों का कहना है कि जो हत्या आरोपी है ये दबंग था, हाँ जमीन पर कब्जा भी किया हुआ है। इनका कहना है कि घरों पर बुलडोजर चलाया जाए और जो है जो आरोपी है उसका इनकाउंटर किया जाए। इस वीडियो में बस इतना ही। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।